हेलो दोस्तों, मैं हूँ एस पी, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। अब दोस्तों इसी महीने मतलब कि पंद्रह अगस्त को ऑफिशियली थिएटर में रिलीज हुआ है Bollywood की मूवी Khel Khel Mein, जिसके अंदर हमें एज ए लीड के तौर पर Akshay Kumar, Farden khan, एम ए ब्रिक, तापसी पन्नू, वाणी कपूर के अलावा भी और भी कई सारे एक्टर देखने को मिलते हैं। जहाँ पे Khel Khel Mein Movie को अब तक थिएटर्स में रिलीज हुए अठारह डेज के आसपास का कंप्लीट हो चुका है और इस मूवी के अठारह डेज का Box-office Collection भी हमारे सामने आ चुका है, जिसके बारे में ही मैं आप लोगों से इस वीडियो में बात करूंगा। जो कि करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना, ऐसे ही मूवीज़ के Box-office Collection के बारे में जानने के लिए। जहाँ पे Khel Khel Mein Movie का जो टोटल बजट था वो लगभग हंड्रेड करोड़ के आसपास का था, तो उस बजट के सामने इस मूवी को अपने रिलीज होने के फर्स्ट डे को लगभग हमारे इंडिया में एक हज़ार पाँच सौ के आसपास के ही स्क्रीन प्लेस किया गया, जो कि थोड़ा सा कम स्क्रीन तो था, जिसके ऊपर से इस मूवी के ऑपोजिट हमें स्त्री टू जैसी मूवी देखने को मिला था। तो उसी के चलते कहीं ना कहीं इस मूवी का जो एडवांस टिकट बुकिंग था वो भी काफ़ी कम था और ये मूवी अपने रिलीज होने के फर्स्ट डे को लगभग हमारे इंडिया से फाइव करोड़ ट्वेंटी लाख के आसपास का ही बॉक्स ऑफिस पे नेट कलेक्शन करते हुए ओपनिंग ले आता। जो कलेक्शन करने के बाद इस मूवी का रिव्यू भी उतना अच्छा ना निकलने के वजह से इस मूवी का जो day wise box office collection है वो हमें खास बढ़ते हुए देखने को नहीं मिला। जहाँ पे Khel Khel Mein Movie अपनी रिलीज होने के सेवनटीन डेज के अंदर अंदर हमारे इंडिया से इकतीस करोड़ पचानवे लाख के आसपास का ही बॉक्स ऑफिस पे नेट कलेक्शन कर पाया था। जो कलेक्शन कर लेने के बाद इस मूवी ने अपने डे अठारह को लगभग हमारे इंडिया से एक करोड़ सत्तर लाख के आसपास का कलेक्शन किया है। जिस अमाउंट को अगर इस मूवी के सेवनटीन डेज के Box-office Collection के साथ टोटल किया जाए तो यहाँ पे Khel Khel Mein Movie के अठारह डेज का जो हमारे इंडिया का टोटल Box-office Collection होता है वो लगभग तैंतीस करोड़ पैंसठ लाख के आसपास का चला जाता है। जिसी के साथ ये मूवी अब तक ओवरसीज से भी लगभग आठ करोड़ बहत्तर लाख के आसपास का ग्रॉस कलेक्शन किया है। जिन सारे अमाउंट को एक तरीके से टोटल किया जाए तो यहाँ पे Khel Khel Mein Movie के अठारह डेज का जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन होता है वो लगभग अड़तालीस करोड़ छिहत्तर लाख के आसपास का चला जाता है। जो कलेक्शन एक हंड्रेड करोड़ के बजट में बनी मूवी के लिए कितना कम कलेक्शन है, इस बात का अंदाज़ा तो आप लोगों को है ही। जहाँ पे अगर इस मूवी का रिव्यू थोड़ा सा अच्छा हमें देखने को मिलता और ये मूवी स्त्री टू जैसी मूवी के ऑपोजिट थिएटर में रिलीज ना होता तो शायद इस मूवी का जो day wise box office collection है वो हमें अच्छे खासे तरीके से इंक्रीज होते हुए देखने को मिलता, क्योंकि इस मूवी का जो रिव्यू है वो हमें थोड़ा सा मिक्स ही देखने को मिला था। तो उसी के चलते अगर इस मूवी को एक सोलो सा रिलीज मिलता तो शायद ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे एक अच्छा खासा कलेक्शन कर जाता। जो कलेक्शन ये मूवी किसी भी हालत में बॉक्स ऑफिस पे कलेक्ट नहीं कर पाया है और शायद ये मूवी कर पाए। जहाँ पे अभी के टाइम पे इस मूवी का जो Box-office Collection है वो हमें थोड़ा बहुत बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। जो कलेक्शन अगर ऐसे ये मूवी करता रहे तो शायद इस मूवी का जो टोटल Box-office Collection होगा वो पचपन करोड़ से लेकर साठ करोड़ के आसपास का जा सकता है। जो कलेक्शन ये मूवी कर पाता है कि नहीं ये तो हमें इस मूवी के आने वाले दिन के Box-office Collection को देखते हुए पता चली जाएगा।
वैसे दोस्तों आप लोगों ने अगर इस मूवी को थिएटर में जाके देखा है तो आप लोगों का इस मूवी को लेकर क्या ओपिनियन है, इस बारे में आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट कर देना ऐसे ही मूवीज़ के Box-office Collection के बारे में जानने के लिए। तो चलो मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।